Welcome to the lecture of highway. हमने देखा था लास्ट क्लास में हमारी, हमने देखा था एल, ठीक है। एल क्या होता है हमारा? रेडियस ऑफ रिलेटिव स्टिफनेस, ठीक है। ये क्या था? Radius of relative stiffness centimetre में होता है। इसका रिलेशन क्या रिप्रेजेंट कर रहा था कि हमारी स्लैब की कितनी स्टिफनेस है और हमारी सबग्रेड की कितनी स्टिफनेस है, ठीक है। दोनों का रिलेटिव स्टिफनेस बना बताता है हमें। एक पढ़ा था हमने हमारा बी, ठीक है, बी टर्म्स, ये भी हमारी सेंटीमीटर में होती है। तो बी क्या था हमारा? बी हमें ये बता रहा था कि हमारे कितने, हमारा जो pavement है उस पर जो हमारा बेंडिंग मोमेंट आएगा, ठीक है, तो वो कितने पर्टिकुलर एरिया के थ्रू रेसिस्ट किया जा रहा है, वो इक्विवेलेंट रेडियस बताएगा एक पर्टिकुलर एरिया की जिसके थ्रू हमारा बेंडिंग मोमेंट रेसिस्ट किया जा रहा है, ठीक है। तो हमने दो रिलेशन पढ़े थे, इनके दो फॉर्मूले पढ़े थे हमने। अब इस लेक्चर में हम क्या पढ़ रहे हैं, हमने फिर देखा था कि हमारी जो stress आती है, ये जो हमारी रिजिड pavement होती है, इस पे जो हमारी stress आएंगी, ठीक है, ये हमारी टू टाइप की stress आती है। एक होती है हमारी जो हमारे व्हील लोड की वजह से आ रही है, ठीक है, एक तो जो हमारे व्हील लोड की वजह से आती है, और दूसरी जो आएगी हमारी वो टेम्परेचर की वजह से आएगी। ओके, तो दो तरह की stress आती है हमारी। अभी हम पहले देख रहे हैं जो हमारी व्हील लोड की वजह से stress आएगी, जो ये हमारी क्या है, pavement को रिप्रेजेंट कर रहा है। तो इस pavement पे हमारा व्हीकल चलेगा तो यहाँ पे कुछ लोड आएगा, ठीक है, लोड आएगा। इस लोड की वजह से इस स्लैब में या फिर इस pavement में कितनी स्ट्रेसेस जनरेट हो जाएंगी हम वो देख रहे हैं। तो सीमेंट कंक्रीट स्लैब को एज्यूम किया गया है होमोजीनियस, ठीक है, कि हमारी जो सीमेंट कंक्रीट स्लैब है, ये जो हमारी सीसी स्लैब है, ये कैसी है हमारी, होमोजीनियस है, ठीक है, आइसोट्रॉपिक है, ये हमारी होमोजीनियस है और आइसोट्रॉपिक है, और ये एक इलास्टिक प्लेट की तरह बिहेव करेगी, ठीक है, ये कैसी है, इलास्टिक प्लेट की तरह बिहेव करेगी। तो जो इसके लिए इक्वेशन है, ये इक्वेशन दी है किसने, वेस्टरगार्ड ने, इसलिए इनको क्या बोलते हैं, Westergard Stress इक्वेशन बोलते हैं। वेस्टरगार्ड ने जो इक्वेशन दिए हैं एज्यूम करके दिए हैं कि जो हमारा, जो हमारी फाउंडेशन होगी वो हमारी विंकल फाउंडेशन होगी, विंकलर फाउंडेशन, और ये दैट मीन्स स्प्रिंग फाउंडेशन। जो हमारा स्लैब है वो हमारे सबग्रेड के ऊपर कैसे वर्क करेगा, जैसे हमारा स्प्रिंग, ठीक है, इस पे ऐसे वर्क करेगा जैसे हमारा यहाँ पे स्प्रिंग हो, ऐसे वर्क करेगा। तो इसमें एनालिसिस करा है stress का। तो stress जो दिए हैं वो तीन क्रिटिकल पोजीशन पे दिए हैं, जैसे कि हमारी क्रिटिकल जो हमने देखा था क्रिटिकल लोडिंग जो हमने पोर्शन देखे थे, ठीक है, वो कौन कौन से थे हमारे, इंटरनल एज और हमारा कॉर्नर, ठीक है, ये हमारा इंटरनल वाला पार्ट और ये हमारी एजेस वाले पार्ट ये, ठीक है, और ये हमारा कॉर्नर्स, ये हमारे हो गए कॉर्नर्स। तो जो यहाँ पे stress जनरेट होगी उसको सिग्मा इंटरनल बोल दिया। जो यहाँ पे स्ट्रेसेस जनरेट होंगे due to the wheel load, जो हमारा ट्रैफिक की वजह से लोड जो आ रहा है, ठीक है, तो जो यहाँ पे होंगे उसको बोला है सिग्मा ई एज की वजह से, और यहाँ पे जो होंगे इनको sigma C that means corner की वजह की पे जो स्ट्रेसेस जनरेट हो रही हैं। तो इसके जो है वो फॉर्मूले दिए हुए हैं वेस्टरगार्ड ने।
हम इसके फॉर्मूले देख रहे हैं इंटरनल के केस में क्या होगा? Zero point three one six P अभी यहाँ पे पी क्या होता है? यहाँ पे पी हमारा व्हील लोड कितना हमारा अगर इसका हम देखें साइड व्यू देख रहे हैं तो ये हमारा व्हील है, इससे हमारा कितना लोड आ रहा है, ठीक है? तो ये पी क्या है हमारा? व्हील का लोड हमारा जो व्हील है उसका लोड कितना है, वो हमारा पी है। और ये जो एच है, ये क्या रिप्रेजेंट कर रहा है? जिसपे हमारा व्हीकल जो है आ रहा है उधर से चल के, इसकी थिकनेस कितनी है, ठीक है? इस pavement की थिकनेस कितनी है? H four log ten L by B L क्या था हमारा? रेडियस ऑफ रिलेटिव स्टिफनेस और बी क्या था हमारा? रेडियस ऑफ रेसिस्टिंग सेक्शन जो रेसिस्ट कर रहा है बेंडिंग मोमेंट को सेक्शन उसका रेडियस ठीक है? Radius of resisting section plus one point zero six nine जो हमारी इंटरनल होगी स्ट्रेसेस वो कैसी होगी? टेंसाइल होगी, ठीक है? At the slab bottom slab bottom पे जो हमारी stress आएंगी वो टेंसाइल आएंगी। ये हमारा स्लैब है, ठीक है? इस पे हमारे यहाँ पे लोड आएगा तो इसकी लोड की वजह से हमारी जो स्लैब है कुछ इस तरह हो जाएगी, एक तरीके से कह सकते हैं। यहाँ पे क्या आया? इस यहाँ पे हो रहा है हमारा कंप्रेस हो गया, ठीक है? और यहाँ पे क्या आ गया हमारा? एक तरीके से यहाँ पे हमारा, यहाँ पे हमारा आ रहा है टेंशन, ठीक है? तो स्लैब के बॉटम पे क्या होगा? टेंशन होगा। एज में क्या होगा? एज के लिए फॉर्मूला है zero point five seven two P upon H का स्क्वायर, ये P is a wheel load, wheel load है यहाँ पे हमारा सिंपल, जो कि हमारा केजी में अपॉन एच का स्क्वायर, यहाँ पे एच क्या हमारा slab thickness, bracket four log ten L by B है, L is radius of relative stiffness और बी क्या है radius of radius of resisting section, ठीक है, plus zero point three five nine. ये भी एज पे क्या होगा हमारा टेंसाइल stress आएंगी स्लैब के बॉटम पे। अब देखते हैं हमारा नेक्स्ट, हमारे कॉर्नर में, में कितना होगा? थ्री पी अपॉन एच का square bracket one minus bracket A under root two upon L की पावर जीरो पॉइंट सिक्स, ठीक है। तो यहाँ पे पी हमारा वही सेम व्हील लोड, एच हमारा क्या है thickness of pavement, one minus यहाँ पे ए क्या रिप्रेजेंट कर रहा है हमारा, ए होता है हमारा रेडियस ऑफ लोड, ठीक है, radius of wheel load, simple वाला रेडियस ऑफ व्हील लोड, ठीक है। और जो हमारा कॉर्नर पे stress होंगी वो टेंसाइल होगी टॉप पर और कंप्रेसिव होगी बॉटम पर। देखो ये हमारा स्लैब है पूरा, ठीक है, एल लेंथ का स्लैब है, हम टॉप व्यू देख रहे हैं। फिर इसके आगे एक और स्लैब होगा, अलग अलग स्लैब से मिलके हमारा पूरा रोड बनेगा, ठीक है, जो हमारा रिजिड pavement बनेगा ऐसे करके। तो ये हमारा कॉर्नर होगा। जब हमारा व्हील लोड इस पे आएगा तो ये कैसे होगा हमारा, ये ऐसे जैसे कैंटिलीवर होता है ना, कैंटिलीवर पे ये हमारा कैंटिलीवर पार्ट है, तो कैंटिलीवर पे यहाँ पे लोड लगाते हैं तो ऐसा होता है। इसमें क्या होता है, ऊपर क्या जनरेट होता है हमारा, टॉप पे क्या होगा हमारा, तो हमारा टॉप पे आ जाता है हमारा टेंशन, ठीक है, और बॉटम में क्या आ जाती है हमारी बीम की वजह से, यहाँ पे आती है हमारी कंप्रेशन। अगर हम इसकी थिकनेस ऐसे लेके देखें, ये ऐसे बेंड होगी, ठीक है, तो यहाँ टॉप पे क्या आ रहा है, टॉप पे आता है हमारा टेन, हमारा नीचे बॉटम में क्या है, यहाँ पे टेंशन और बॉटम में आता है हमारा कंप्रेशन। तो सिग्मा कॉर्नर पे जो stress होंगी, क्योंकि ये कॉर्नर है, ठीक है, एक्ट ऐसे करेगा जैसे कॉर्नर और पीछे बहुत आ, मतलब अच्छी खासी स्लैब की लेंथ है, तो sigma corner is the tensile stress at top. Top पे कैसी होगी, टेंसाइल होगी, और बॉटम पे कैसी होगी हमारी, कंप्रेसिव होगी एट बॉटम। तो जो हमारा लोड होता है, यहाँ पे बस ये रिप्रेजेंट करा हुआ है कि हमारी ये टर्म्स क्या रिप्रेजेंट कर रही हैं, ठीक है। हमें पता ही है सेंटीमीटर में होती है, ये भी सेंटीमीटर में होती है, इंपॉर्टेंट है, और ये भी हमारे सेंटीमीटर में होती है। ये याद रखना, एल होती है वो रिलेटिव स्टिफनेस है, और बी जो है वो हमारा रेसिस्टिंग सेक्शन का रेडियस है, जो हमारे बेंडिंग मोमेंट को रेसिस्ट कर रहा है। अब क्या है कि इस इनसे टाइम लगेगा कंप्यूट करने में तीनों, तो हमारे हमें कुछ डायरेक्ट भी दिए हुए हैं। क्या हुआ है, चार्ट बना दिया गया है, ठीक है, चार्ट लोड के बेसिस पे कि अलग अलग व्हील लोड जो होगा, जैसे ट्रक का जो लोड होगा इतने टन का टन, इतना टन जो टन है लोड वो उतना, तो उसकी वजह से कितना stress जनरेट होगा, ठीक है। तो एक तरीके से देख के देख कर एक्सपीरियंस के बेस पे या फिर कैलकुलेशन करके चार्ट बना दी गए और डायरेक्ट चार्ट से वैल्यू उठा के रख लेते हैं, बार बार ऐसे कैलकुलेट करने की जरूरत नहीं होती। तो चार्ट गिवन है इसके लिए, ठीक है, इसमें बताया हुआ है। एच जो है वो एज्यूम करते हैं, फिर हम निकालते हैं कि हमारा अलाउेबल मैक्सिमम इंटीरियर पे कितना आएगा, एज पे कितना आएगा, कॉर्नर पे कितने स्ट्रेसेस आएंगी। फिर हम ट्रायल करके हमारी जो एच होती है, थिकनेस हमारी pavement की, वो निकाल लेते हैं यहाँ से, ठीक है। और ब्रैडबरी ने एक्सप्रेशन दिया है, एक सिंपल एक्सप्रेशन जनरल वे में कि सिग्मा इक्वल्स टू कितना होगा, पी, हमारे यहाँ पे पी क्या है, V load upon H square. H क्या है हमारे यहाँ पे, thickness of pavement into Q. तो क्यू क्या होता है यहाँ पे हमारा stress कॉफिशिएंट होता है, है ना, जो कि हम कहाँ से निकालते हैं, अगेन हमारा चार्ट है इसके लिए भी उससे निकालते हैं। ज़्यादा डीप में जाना नहीं है क्योंकि इतना हमारे सिलेबस में नहीं है। ये फॉर्मूलेज हैं जिन पे हमारा न्यूमेरिकल आ सकता है मेन, ठीक है। और ये हमारा है। फिर उसके बाद में ना आईआरसी में, इंडियन रोड आईआरसी में जो हमारे कोड्स हैं उनमें गिवन है इस वॉल्यूम में 1970 में कि जो हमारी वेस्टरगार्ड इक्वेशन है उसके बेसिस पे कंप्यूट करके हमारे कर्व बनाए हुए हैं। Okay, computation of wheel load stresses, कि अगर हमारा इतना व्हील लोड है तो उसके कॉरेस्पॉन्डिंग इतनी stress आएगी, इतना व्हील लोड है तो उसको उसके कॉरेस्पॉन्डिंग इतनी stress आएगी। ये कैलकुलेशन करके हमें क्या बना दिया गया है, इसके लिए चार्ट गिवन है, ठीक है। तो इसमें क्या क्या है हमारे, कौन कौन सी stress निकाली हुई है, इंटीरियर के लिए, इंटरनल वाले पार्ट के लिए और कॉर्नर वाले पार्ट के लिए, किसके लिए, फॉर कंक्रीट स्लैब के लिए, ठीक है। सीमेंट कंक्रीट स्लैब के लिए आईआरसी ने चार्ट्स और वेस्टरगार्ड इक्वेशन के कंपटीशन के लिए व्हील लोड स्ट्रेसेस दिए हुए हैं, ठीक है। तो इस लेक्चर में इतने ही। नेक्स्ट लेक्चर में हम स्टार्ट करेंगे हमारा जो स्ट्रेसेस हमारे टेम्परेचर की वजह से आती हैं वो क्या होती हैं। Okay, thank you so much.